Hello everyone, CGPAC मुख्य परिक्षा के लिए Paper 7 Part 1 Discussion Series का ये हमारा 24 वीडियो है इस वीडियो में हम Forrest Rights Act के बारे में चर्चा करने वाले हैं इस Act को 2006 में लागू किया गया था इसे हम 1 अधिकारों की माननता अधिनियम 2006 के नाम से भी जानते हैं या इसका पूरा नाम है अनुसूचित जाती और अन्य परमपरागत वन निवासी वन अधिकारों की माननता अधिनियम 2006 इस अधिनियम को लाने का उद्देश क्या होगा तो इसके नाम से इस परष्ट हो रहा है कि जो वन्चित वर्ग है या जो जन्जाती वर्ग है जो की शुरू से वनों पर निर्भर रहे हैं उनके वन अधिकारों की सुरक्षा के लिए यह अधिनियम लाया गया है इस अधिनियम का उद्देश्य क्या है? वन वासियों या वन निवासियों के अधिकारों की रक्षा या उनके अधिकारों को मान्यता देने के लिए यह अधिनियम लाया गया है इसमें धारा नंबर 2 से हम शुरू करते हैं कुछ परिभाशाइं दे गई हैं मर्तुपुन हैं परिभाशाओं से सम्मंदित प्रशन पूछ जा सकते हैं दो नंबर के कोश्चन में यहां पर हैं चोटे चोटे प्रशन बन सकते हैं सबसे पहला है Запी ब्रब्राल का मतलब है ग्लांप की परम्पराग अंती समान्य वन भूमी या चारागाह गाओं की या ग्राम की परंपरागत सिमाओं के भीतर समान्य वन भूमी या चारागाह इसको हम समुदाईक वन संसाधन के अंतरगत रखते हैं अगला है वनवासी अनुसूचित जन जाती या वन में निमास करने वाली अनुसूचित जन जाती किसको कहा गया है वनवासी अनुसूचित जन जाती इसका आशर है वे अनुसूचित जन जातियां जो प्राथमिक रूप से वनों पर निर्भर हैं और वनों में ही निमास करते हैं जिनके जीवन की आवशकता हैं वनों पर ही वनों से ही पूरी होती हैं इनको वनों में निमास करने वाली अनुसूचित जनजाती कहा जाता है। दो condition है, वे वनों में ही निमास करते हों और अपने जीवन के लिए या आजीविका के लिए वनों पर ही निर्भर हैं। उनको हम वनवासी अनुसूचित जनजाती कहते हैं। अगला है परंपरागत वन्निवासी या परंपरागत वन्निवासी इसका मतलब है वे समुदाय जो 13 दिसंबर 2005 यहाँ पर एक डेट मेंशन किया गया है परिभाशा में इसी धिनियम के अंतरगत परंपरागत वन्निवासी का मतलब है वे समुदाय जो 13 दिसंबर 2005 से पहले कम स से कम तीन पिढ़ी तक प्राथमिक रूप से वन भूमी पर निवास कर चुका हो वन भूमी में रहते हूं और जो पूरी तरीके से अपनी अवशक्ताओं के लिए वनों पर निर्भर हैं इनको हम क्या कहते हैं परमपरागत वन निवासी एक बार और ध्यांस पूनिएगा इस अलब उनका निवास और उनका अवशक्ता पूर्ती यहां पर परमपरागत वन निवासी वे लोग हैं जो की 13 दिसंबर 25 से पहले कम से कम 3 पीड़ी यहां पर कम से कम इनकी तीन पिढ़ी 2005 से पहले उनकी तीन पिढ़ी अगर वनों में रह चुके हैं वन में इन रहते रहे हो और वहीं पे उनकी आवशक्ताइं पुरी होती है ऐसे निमासियों को या ऐसे समू को हम परमपरगत वन निमासि कहेंगे और यहाँ पर एक पिढ़ी का मतलब क्या है एक पिढ़ी का मतलब है यहाँ पे 25 वर्ष मतलब 2005 से पहले किसी परिवार का कोई सदस्य 75 साल पहले से अगर उस भूमी पे रह रहा हो उसको हम परमपरगत वन निमासि कहेंगे 2005 से और पहले 75 वर्ष अगला है धारा नमबर 3 धारा नमबर 3 यहाँ पे वन अधिकारों की बात करता है और वन अधिकार कौन कौन से होंगे हित ग्रही के इनको यहाँ पे बताया गया है इसमें बनों में निमास करने वाले अनुसुचित, जनजाती और अन्य जो परमपरागत वन निमासी है उनके अधिकारों की चर्जा की गई है तो सबसे पहला है वन भूमी पर अधिकार यह जो कैटिगरी हमने डिसकस किया है वन वासी, अनुसुचित, जनजाती या परमपरागत वन निमासी इनको कौन कौन से अधिकार प्राप्त होंगे सबसे पहला है इनको भूमी में वन की भूमी में निमास करने का अधिकार प्राप्त है अपनी आजीवी का से सम्मंधित वहां से चीजें इकठ़ करने का अधिकार है वहां पर खेती करने का अधिकार है जो की अपने अधिभोग के लिए हो, मतलब personal consumption के लिए ये वहाँ पे खेती कर सकते हैं, वहाँ की जो वनोपज हैं, उनको उपयोग कर सकते हैं, लेकिन ये सभी चीज़ें किसके लिए है, personal use के लिए, अधिभोग के लिए, ठिक, अगला है निस्तारण, निस्तारण के यहाँ पर चारा गाह, जलावन लकडी, इन सभी का उपयोग वे कर सकते हैं, अगला है लगूवनोपज, लगूवनोपज पहुँच सारे चीज़ें हैं, जैसे कि वहाँ के कुछ फल हो गए, पत्तियां हो गए, ठिक, ये सारी चीज़ें लगूवनोपज के अंतरगत आती पौधे या अगर फॉरेस्ट के बीच में कोई नदी है, तलाब है, तो वहाँ से मचली पकड़ने, ये सब के अधिकार भी इनके पास हैं, अगला है विधी द्वारा अगर इनको बेदखल किया गया है, मतलब कानून के द्वारा कोई सरकार ने कोई कानून बनाया और इनक इनको पुना पट्टा प्राप्त करने का अधिकार है, उस भूमी पर, अगला है समुदाइक वन संडक्षन का अधिकार, इसका मतलब ये है कि इनका जो परंपरागत रूप से वन संडक्षित करने का जो तरीका रहा है, ये उसको फॉलो कर सकते हैं, तिक ये जो पूरा वो मिलकर जिस भी तरीके से वनों का संद्रक्षन करना चाहें संद्रक्षन कर सकते हैं अगला है जै विवित्ता तथा सांस्कृतिक विवित्ता का अधिकार यह यह जो निमासी है वन निमासी है यह क्या कर सकते हैं वहां की जै विवित्ता पर भी इनका अधिकार है और सांस् इसका मतलब यह है कि अगर वे लोग वहाँ पर किसी प्रकार का जो खान पान के लिए कोई शिकार वगरा करते हैं, तो ये उनके सांस्कृतिक विवित्ता के अंतरगत शामिल होगा और उनको किसी तरीके का पनिश्मेंट नहीं किया जाएगा, अगला है धारा नमबर 3-2, इसमें बताया गया है वन भूमी के परिवर्तन के बारे में फॉरेस्ट लैंड को नॉर्मल लैंड में परिवर्तित करना, सरकार चाहे तो किसी विकास की परियोजनाओं के लिए वन भूमी को समान्य भूमी के रूप में चिन्धांकित कर सकती है और उसको विकास परियोजनाओं के लिए उपयोग कर सकती है, जैसे कि वहाँ पर कोई स्कूल बनाना है, कोई आंगन बाड़ी बनाना है, हॉस्पिटल बनाना है, सड़क बनाना है, बांध बनाना है, इन सब चीजों के लिए वो स्रकार क्या कर सकती है, वन भूमी को चेंज कर सकती है नॉर्मल भूमी के रूप में अगला है इस अगला जो महत्पूर्ण इसमें पेंच है वो इसको ध्यान रखियेगा कि इन विकास परियोजनाओं का अनापत्ती सिफारिश ग्रामसभा द्वारा दिया जाना आवश्यक है इसका मतलब यह है कि हर गाउं में एक ग्रामसभा होती है ग्रामसभा मिल करके बैट करके डिसकुशन करके सरकार को अनापत्ती दर्च कराएगी अनापत्ती करने का मतलब है कि वो यह बताएगी कि आप जो विकास परियोजनाओं यहाँ पे लागू कर रहे हैं उन से उन परियोजनाओं से गाओं के लोगों को कोई आपती नहीं है, अगर वो ऐसी सिफारिस करते हैं, तब इन विकास परियोजनाओं को आगे बढ़ाया जा सकता है, यही चीज बताया गया है धारा नमबर 3 सब्कलॉस 2 में, अगला है धारा नमबर 4, धारा 4 में बताया ग अगर 13 दिसंबर 2005 से पहले यह जो जन जातियां हैं या वन में रहने वाले लोग हैं, वो साबित करते हैं कि वो 2005 से पहले उस भूमी पे रह चुके हैं और वो उन्हीं फॉरेस्ट पर डिपेंडेंट हैं, ऐसी कंडिशन में उनके वन अधिकारों को मान्यता दिया जाएगा अगला है धारा नमबर 5, धारा पांच में कुछ कर्तव बताये गए हैं, वन अधिकार जो धारन कर रहे हैं उनके क्या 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 क्र्तव व्य होंगे, इसका सीधा सा मतलब है कि वहाँ पे जो रहने वाली जन जातियां हैं या वन वासी हैं, उनको कौन कौन से कर्तव पालन करने होंगे, सबसे पहला है जैव विविता का संरक्षन, वन McMahon की रक्षा और जैव विविता की संरक्षा के लिए यह इनके कर्तव के में शामिल किया गया है, अगला है वहाँ पर जो भी जेल्स रोत हैं या अन्ये सम्वेदन शिल जो संसाधन हैं, उन सभी चीजों का संरक exploitation नहीं कर सकते हैं और द्योगिक उपयोग की रूप में अगला है सांस्रितिक व प्राक्रितिक विरासत को संरक्षित रखना वनवासी या फिर जो जनजाती समों यहां पे निमास कर रहे हैं वो अपने सांस्रिति और प्राक्रितिक विरासत दोनों को संरक्षित करने के लिए प्रयास कर सकते हैं अगला है ग्राम सभा के विनिश्चय का पालन यहाँ पे जो गाओं निमास कर रही है या वनवासियों का जो गाओं है यहाँ पे इस गाओं की एक ग्राम सभा होगी और ग्राम सभा जो भी विनिश्चय करेगी विनिश्चय का मतलब है निर्णय ग्राम और प्रक्रिया के बारे में, वन अधिकारों को लागू करने के लिए जो अधिकारी होंगे और वन अधिकारों को लागू करने संबंधी जो पूरी प्रक्रिया है, उन सभी के बारे में धारा 6 में बताया गया है, इसने बहुत डिटेल्स महतपूर्ण नहीं है, अगला है धा रुपे तक का प्रावधान किया गया है किसी प्रकार के वन अधिकार का उलंगन करने पर सरकार क्या कर सकती है एक हजार रुपे का जुर्माना लगा सकती है ये जुर्माना सरकार चाहे तो सरकारी कर्मचारियों पर भी लगा सकती है अगर कोई सरकारी समिती है या कोई सदस्य है या कोई अधिकारी है अगर इस अधिनियम के अंतरगत वन अधिकार जो दिये गए है उनसे सम्मंधित कानूनों का उलंगन करते हैं कोई सरकारी कर्मचारी है या दिकारी है कोई समिती है उनके खिलाफ भी यही चीज लागू होगी और उन्हें भी हजार रुपए तक का जुर्माना उनके उपर लगाया जा सकता है ठिक इस प्रकार हमने इस अधिनियम के अंतरगत इस टॉपिक में लगभग दो नंबर के प्रशन पदिभाशाओं से पूछे जा सकते हैं और एक ब्रॉड लेवल पे कि आप वन अधिकार अधिनियम से क्या समझते हैं इनसे सम्मंधित प्रावधानों की व्याख्या करें इस प्रकार बड़े नंबर के मतलब आट नंबर या पूछ सकता है कि कौन कौन से वन अधिकार दिये गए हैं यह सारी चीजें हमको थोड़ा सा टॉपिक आपको पॉइंट पॉइंट कम से कम याद रहना चाहिए ताकि आप आप वहाँ पे उसको एक्स्पेंड करते हुए लिख सकें इस वीडियो में इतना ही थैंक्यू